Hello guys, Manisha this side from Pepcoding. So आज हम सर्चिंग एंड सॉर्टिंग की सीरीज़ का एक नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करने जा रहे हैं जिसका नाम है count zeros in a sorted matrix. ठीक है, तो एक बार क्वेश्चन को समझने की कोशिश करते हैं, देन देखते हैं कि इसमें क्या अप्लाई करेंगे। ठीक है यार, तो बेसिकली ना आपको एक matrix दे रखी है और इस matrix की दो प्रॉपर्टीज़ हैं। प्रॉपर्टी नंबर वन कि इस matrix में दो ही तरह के एलिमेंट हो सकते हैं, इधर Zeros और वन, या तो जीरो होगा या फिर वन होगा। ठीक है, इसके अलावा और कोई ऐसा और कोई एलिमेंट नहीं हो सकता। और दूसरी प्रॉपर्टी क्या है कि ये matrix है रो वाइज और कॉलम वाइज सॉर्टेड है। जैसे आप किसी भी रो को उठाकर देख लीजिए, लेफ्ट टू राइट आपको वो रो सॉर्टेड नजर आएगी, एंड साथ ही साथ किसी भी कॉलम को उठाकर देख लो तो टॉप टू बॉटम वो कॉलम भी आपको सॉर्टेड नजर आएगा। ठीक है, तो matrix की दो प्रॉपर्टीज है, सारे एलिमेंट्स जीरो या वन होंगे, है ना, एंड दूसरी प्रॉपर्टी कि वो रो वाइज और कॉलम वाइज सॉर्टेड है। ठीक है जी, अब आपको क्या करना है, आपको बताना है टोटल नंबर ऑफ Zeros कितने हैं इस matrix में, काउंट ऑफ Zeros निकालने हैं आपको इस matrix के अंदर। और उसमें भी ऑफ कोर्स क्योंकि matrix में कुछ प्रॉपर्टी दी हुई है सॉर्टिंग से रिलेटेड, तो आपको ओ एन स्क्वायर में इसको नहीं करना है, ओ एन में करके दिखाना है, ओ एन में total number of zeros calculate करके दिखाने हैं इसके। ठीक है जी, तो इस क्वेश्चन की जो इंट्यूशन है ना वो बहुत हद तक उस क्वेश्चन के सिमिलर है जो हमने क्वेश्चन करा हुआ है search in sorted matrix two. ठीक है, उसमें हमें एक टारगेट ढूंढना होता था और हमारी matrix row wise and column wise sorted होती थी। ठीक है जी, तो जो बाइनरी सर्च का ऑप्टिमाइजेशन हम इस पर लगा सकते हैं ना, वो ऐसा सोचकर लगा सकते हैं कि अगर आप इसको मिड मान लें तो this is your left half and this is your right half. ठीक है, ठीक है जी, और अब आप किसी एक हाफ को डिस्कार्ड कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पर बाइनरी सर्च के इसमें हम ऑप्टिमाइजेशन लगा सकते हैं। ओके, ठीक है, क्योंकि देखो ये मिड मान लो तो ये लेफ्ट में सारे उससे छोटे वाले लोग होंगे, छोटा हाफ, और यहाँ पर सारे बड़े वाला हाफ, है ना, बड़ा या इक्वल, छोटा या इक्वल, वो वाली चीज़। तो आप इस हिसाब से अपनी डिस्कार्डिंग कर सकते हैं। ठीक है, तो जो बेस्ट कॉर्नर होगा ना इनिशियली सिलेक्शन करने के लिए, वो इधर टॉप राइट कॉर्नर होगा या फिर बॉटम लेफ्ट कॉर्नर होगा। ठीक है, तो आप कोई सा भी एक सिलेक्ट कर लीजिए, मैं टॉप राइट सिलेक्ट कर लेती हूँ। एक वेरिएबल बना लेती हूँ जिसमें काउंट ऑफ Zeros रखेंगे, इनिशियली जीरो है तो मैंने टॉप राइट कॉर्नर सिलेक्ट करा, आई को इनिशियली यहाँ रखा, जे को इनिशियली यहाँ रखा। मैट्रिक्स ऑफ आई जे पर मुझे वन नजर आया। मैट्रिक ऑफ आई जे पर वन नजर आने से मुझे ये पता चला कि ये फोर्थ कॉलम, ये जेथ कॉलम मेरे किसी काम का नहीं है। क्यों किसी काम का नहीं है? क्योंकि यार कॉलम वाइज सॉर्टेड है, अगर यहाँ वन है ना तो इससे नीचे के पूरे कॉलम में वन ही मिलने वाले, कभी जीरो नहीं मिलने वाला। तो यहाँ हमें अपना कोई जीरो काउंट नहीं मिलेगा, हम इस कॉलम को डिस्कार्ड कर सकते हैं। कॉलम को डिस्कार्ड करने के लिए कुछ नहीं, बट जे माइनस माइनस कर दीजिए। ठीक है, इस बार आपने मैट ऑफ आई जे पर देखा, आपको फिर से वन दिखाई दिया, तो आपको समझ आया कि नहीं भाई ये कॉलम भी हमारे किसी काम का नहीं है, कॉलम को माइनस माइनस कर कर फिर से उठाकर पीछे रख सकते हैं हम लोग। इस बार आपने मैट ऑफ आई जे पर देखा तो बहुत इंटरेस्टिंग मोमेंट है, देखना अभी।
आपको मैट ऑफ आईजे पर इस बार नजर आया जीरो, ठीक है जी। इसका मतलब क्या हुआ, अगर यहाँ जीरो है ना यार, तो अब इस आईथ रो में पीछे सारे के सारे लोग जीरो ही मिले होंगे, सारे के सारे लोग जीरो होंगे, क्योंकि ये रो वाइज भी सॉर्टेड है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर मैं आईथ रो में सेकंड कॉलम पर खड़ी हूँ तो इस रो में पीछे के अब जितने भी लोग हैं वो सारे के सारे जीरोस हैं। मैं इन जीरोस का काउंट बेसिकली काउंट वाले वेरिएबल में स्टोर करा लूंगी और नेक्स्ट रो में चली जाऊंगी, ठीक है। कैसे कराएंगे ये देखो यार, अगर हम इस आईथ रो के सेकंड कॉलम पर खड़े हैं, सेकंड कॉलम पर खड़े होने का मतलब ये है कि अब इस रो में पीछे पीछे कितने लोग हैं, तीन लोग हैं, और वो तीनों के तीनों जीरो होने वाले हैं। तो काउंट को बढ़ाकर तीन से इंक्रीज कर दिया और कह दिया कि चलो अब अगली रो पर चलते हैं। इन लोगों का काउंट हमने सेटल आउट करा दिया है। फिर से आपने मैट ऑफ आईजे पर देखा, आपको जीरो नजर आया, तो फिर से आपने कहा कि ठीक है, इस आईथ रो में अब जितने भी लोग हैं ना वो सारे के सारे जीरोज ही हैं। काउंट बढ़वाया और रो बढ़ा दी कि चलो अब अगली वाली रो पर चलते हैं, इस रो में जितने लोग काम के थे उनका काउंट हमने ले लिया है। यहाँ आपने मैट ऑफ आईजे पर वन देखा, तो जब यार मैट ऑफ आईजे पर वन नजर आता है तो ये जेथ कॉलम किसी काम का नहीं है, काउंट तो बढ़वाने की जरूरत है नहीं यहाँ पर, बस आपको इस कॉलम को डिस्कार्ड करना है। कॉलम को डिस्कार्ड करने के लिए जे माइनस माइनस, जे उठाकर पीछे रख दीजिए, ठीक है। इस बार आपने मैट ऑफ आईजे पर देखा, आपको जीरो नजर आया, तो इस रो में जितने भी लोग हैं वो सारे के सारे आपके काम के हैं। जे वन पर बैठा है, इसका मतलब इस रो में कितने लोग हैं, दो लोग, तो काउंट को दो से बढ़ा लीजिए और कहिए कि चलो अब आगे वाली रोज पर काम करने चलते हैं, ठीक है जी। यहाँ पर आकर आपने देखा वन दिखाई दे रहा है, तो इस कॉलम को डिस्कार्ड करो, ये कॉलम किसी काम का नहीं है, फर्स्ट कॉलम, जेथ कॉलम को डिक्रीज कर कर पीछे ले आओ। इस बार आपने मैट ऑफ आईजे पर देखा, आपको नजर आ रहा है जीरो, तो इसका काउंट लीजिए। आप आईथ रो में जीरो कॉलम पर खड़े हो, मतलब अब इस रो में पीछे कितने लोग हैं, एक ही बंदा है, ठीक है। तो काउंट को एक से बढ़ाया और कहा कि चलो अब अगली रो पर चलते हैं, ठीक है जी। फिर से आपको मैट ऑफ आईजे पर जीरो नजर आया, तो काउंट को बढ़ाया इस रो में जितने लोग हैं उससे, और अगली रो पर चले गए। जैसे ही अब आप अगली रो पर जाओगे आपका ट्रेवर्सल खत्म हो जाएगा, क्योंकि अब पूरी रोज खत्म हो चुकी है, मतलब आप आउट ऑफ द मैट्रिक्स आ गए हो, ठीक है। तो इन शॉर्ट बेसिकली जैसा हमने वहां पर करा था ना search in a sorted matrix two वाले क्वेश्चन में, बिल्कुल वैसा ही कर रहे हैं। एक चीज का बस इसमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट था, वो ये एफर्ट था कि जब आपको यहाँ वन दिखाई देता है तो, तो बिंदास इस कॉलम को डिस्कार्ड कर दो जे माइनस माइनस करके। लेकिन जब आपको यहाँ जीरो दिखाई देता है ना, तो आपको ये सोचना चाहिए कि अब इस रो में पूरे के पूरे जीरोज ही होंगे पीछे तक, ठीक है। तो अगर आप सेकंड कॉलम पर खड़े हो, आपको इस रो में कितने लोग मिलेंगे अब, तीन लोग, और वो तीनों के तीनों जीरो होंगे। काउंट बढ़वा लिया और कहा कि अब इस रो से इस रो को छोड़ते हैं, आगे वाली रो पर चलते हैं, आई बढ़ा लिया, ठीक है जी। तो इतना ही था बेसिकली, हमने ओ एन में इस मैट्रिक्स में अपने सारे जीरोस को काउंट करके दिखा दिए, ठीक है। तो एक बार फटाफट से इसका कोड लिख लेते हैं, है ना। कहाँ से स्टार्ट करा, यहाँ टॉप राइट कॉर्नर से स्टार्ट करा अपनी आइटरेशन को, और उसके हिसाब से बेसिकली कंपैरिजन करवा कर देख लिया कि वहाँ वन पड़ा है या जीरो पड़ा है, ठीक है जी। तो यहाँ पर मुझे क्या क्या यूज होगा कोड करने के लिए। अब यार देखो कंसेप्ट आप समझ ही गए हो इसका, तो एक बार खुद से कोड करने की कोशिश कीजिए, हाँ खुद से कोड कर लो, हो जाएगा आराम से।
ठीक है, चलो हम भी साथ में लिख लेते हैं एक बार। तो टॉप राइट कॉर्नर से मैं स्टार्ट कर रही हूँ, तो मुझे आई को इनिशियली जीरो पर रखना चाहिए और जे को initially mat dot length minus one पर रख लो, क्योंकि स्क्वायर मैट्रिक्स है तो रोज और कॉलम का काउंट दोनों का सेम ही होगा। तो मैं एक एन में निकलवा के रख लेती हूँ इनफैक्ट इस मैट्रिक्स का order, that is mat dot length. और यहाँ पर जे को किस पे रखूंगी इनिशियली, एन माइनस वन पे। ठीक है जी, ये हो गया अपना top right corner I J वाला। और एक सी जेड नाम का वेरिएबल बनाऊंगी जिसमें काउंट ऑफ जीरो स्टोर कराने वाली हूँ। अब जब तक, क्योंकि यार रो बढ़ाई जाती है और कॉलम डिक्रीज करा जाता है, तो रो वाला चेक तो ऐसे लगाइएगा I should be less than N, और जे वाला चेक ऐसे लगाइएगा J should be greater than equal to zero, क्योंकि जे को घटाया जाएगा आई को बढ़ाया जाएगा। तो अगर आपको मैट ऑफ आई जे पर, अब बस आपको ये नज़र रखनी है कि मैट ऑफ आई जे पर क्या दिखाई दिया। अगर मैट ऑफ आई जे पर आपको दिखाई देता है वन, तो भाई ये जे एथ कॉलम हमारे किसी काम का नहीं है, है ना। देखो जैसे यहाँ पर हुआ था, अगर आपको मैट ऑफ आई जे पर वन दिखाई दिया तो आपके जे एथ कॉलम किसी काम का नहीं है, आप जे को आराम से डिक्रीज कर सकते हो। ठीक है, तो मैं क्या करूंगी, अगर यहाँ वन दिखाई दिया तो बस इस कॉलम को डिस्कार्ड कर दो। और अगला केस क्या हो सकता है, उस स्पॉट पर आपको जीरो दिखाई दे गया, तो अगर आपको किसी मैट ऑफ आई जे पर जीरो दिखाई देता है तो एक तो अब उस आई एथ रो में पड़े सारे लोग जीरो होंगे, एक तो काउंट बढ़वा लीजिए किससे, या देखो अगर आप यहाँ खड़े होते जे की वैल्यू टू होती, अगर जे टू है तो पीछे पीछे कितने लोग होंगे, तीन लोग होंगे, है ना, जीरो टू टू आपके तीन लोग होंगे। ठीक है जी, तो काउंट किससे बढ़वा लेना चाहिए हमको, काउंट हमें बढ़वा लेना चाहिए जे प्लस वन से। काउंट बढ़वा लिया जीरोस का, उस रो में सारे पीछे वाले लोग जीरोस ही होंगे, काउंट बढ़वा लिया जीरोस का, सी जेड नाम रखा था मैंने वेरिएबल का, तो C Z plus equals to J plus one. ठीक है, और अब नेक्स्ट रो में चलते हैं। इस रो में जितने भी लोग जीरोस थे हमने काउंट बढ़वा लिया, अब अगली रो में चलते हैं। अगली रो में चलने के लिए I plus plus, at the end just return this count. ठीक है, तो सिंपल सा ही कोड था बेसिकली इसका, बस इसमें वो कंसेप्ट समझना थोड़ा जरूरी था कि जब आपको जीरो मिल जाता है एक स्पॉट पर, तो अब उस रो में पीछे के पीछे सारे लोग जो होंगे वो जीरो जीरो ही होंगे, उनका काउंट इकट्ठा बढ़वा लो। सही है, ठीक है, तो एक बार इसको रन करके देख लेते हैं, है ना, कोड तो सही लग रहा है, एक बार रन करके देखते हैं। ठीक है, ओके, ठीक है जी, आंसर तो सही आ रहा है, फटाफट से सबमिट करके और देखते हैं। हाँ जी, हाँ, सारे टेस्ट केस पास हो रहे हैं। ठीक है जी, तो आई होप आपको इसका सोल्यूशन पसंद आया होगा। ठीक है, तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं आगे वाले क्वेश्चंस के साथ। Okay, bye.